Welcome to the series of Cracking the Code. ये हमारा ऐसा कोर्स है जिसके अंदर हम लोग पास पेपर्स के जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करते हैं। आज हम इसके अंदर बात करेंगे discuss different parts of an essay in detail इस टॉपिक के बारे में, जो कि advanced academic reading and writing का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और प्रीवियस पास पेपर्स में रिपीट भी हुआ है। तो जब हमने इस टॉपिक को टैकल करना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम पहले बताएंगे एसे क्या होता है, और ज़्यादा गपशप नहीं करनी, टू द पॉइंट। एसे एक ऐसा पीस ऑफ राइटिंग है जिसके अंदर हम लोग आर्ग्यूमेंट या डिस्कशन देते हैं किसी भी टॉपिक को लेके क्लियर और कंसाइज मैनर में। ये टिपिकली थ्री पार्ट्स में स्ट्रक्चर्ड किया जाता है, जिसमें इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन आता है। ठीक है, अब क्योंकि हमारा मेन टॉपिक था एसे क्या है, उसके पार्ट्स क्या हैं, उसके पार्ट्स को डिस्कस करना है, इसलिए मैंने पहला पैराग्राफ ऐसा ही लिया जिसमें मैंने एसे के बारे में बता के फ़ौरन उसके पार्ट्स के बारे में बता दिया कि इसमें तीन मेन पार्ट्स हैं, इंट्रोडक्शन, बॉडी एंड कंक्लूजन। अब यहाँ पे देखिए इंट्रोडक्शन, बॉडी, एंड को छोड़ के कंक्लूजन मैंने मार्कर से लिखा है, एंड को मैंने पेन से लिखा है। ठीक है, तो जब भी आपने पेपर में लिखना है बिल्कुल ऐसे लिखना है कि जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स आ रहे हैं उनको मार्कर से लिख दें, जो इम्पोर्टेंट नहीं है उनको बॉल पॉइंट से लिख दें। बेशक ये एंड का वर्ड बीच में ही क्यों ना आ रहा हो, आपने उसको मार्कर से नहीं लिखना। अब हमारा नेक्स्ट पैराग्राफ है जो कि फर्स्ट पैराग्राफ से कंटिन्यू हो रहा है, यानी कि वहाँ पे हम लोगों ने इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन की बात की थी, हम उसको इस फर्दर प्रोसीड कर रहे हैं, हम इंट्रोडक्शन को एक्सप्लेन करने लगे हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे इंट्रोडक्शन की हेडिंग दे के उसको एक्सप्लेन नहीं किया, मैंने पैराग्राफ के अंदर इंट्रोडक्शन का वर्ड लिखा है। तो जब भी हम क्वेश्चन अटैम्प्ट करें तो हमें चाहिए कि हम पैराग्राफ के फॉर्म में ही लिखें, इससे जो एग्जामिनर होता है, जो चेकर होता है, उस पर बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट जाता है। बुलेट्स जो हैं उसको ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं किया जाता और उसमें मार्क्स की डिडक्शन भी होती है। जबकि पैराग्राफ की फॉर्म में लिख के जब इम्पोर्टेंट वर्ड्स को हाईलाइट किया जाता है, उस चीज़ को चेकर बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करता है, चेकर के लिए आसानी भी रहती है उसमें, और पेपर में भी एक सिमेट्री और नीटनेस आती है। ठीक है, अब इंट्रोडक्शन जो है वो क्या करता है, वो आपका जो टॉपिक है वो इंट्रोड्यूस करवाता है, आपकी जो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन है वो देता है। ठीक है, इसमें थीसिस स्टेटमेंट भी इंक्लूड होती है। थीसिस स्टेटमेंट क्या है, आपके पूरे एसे का निचोड़, यानी जो मेन पॉइंट है आपके एसे का थीसिस स्टेटमेंट के अंदर इंक्लूड होता है। यानी कि इसमें हमारी एक attention grabber kind of statements होती हैं, बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन होती है और थीसिस स्टेटमेंट होती है कि इसमें इंट्रोडक्शन के अंदर।
ये हो गया इंट्रोडक्शन। आप चाहें तो यहाँ पे ये पार्ट भी ऐड कर सकते हैं कि इंट्रोडक्शन क्या होता है। अटेंशन ग्रैबिंग हुक होती है, background information on the topic. Thesis statement क्या हमारे पास दे रहे हैं, the widespread use of technology in modern society has both positive and negative impacts. हम इसको इसी पैराग्राफ के नीचे एग्जाम्पल के तौर पे कोट भी कर सकते हैं, या हम सेपरेटली सारा कुछ डिस्कस करने के बाद एंड पे इस स्ट्रक्चर जो मैंने दिखाया उसको कोट कर सकते हैं। ठीक है, अगर इसके नीचे भी लिख लें तब भी बड़ा अच्छा इम्पैक्ट ही जाएगा। जैसे कि हमें, हम लोगों ने बता दिया कि introduction serves to introduce the topic of the essay and provide background information to the reader. It should also state the thesis statement which is the main point of the essay. The thesis statement should be clear, concise and arguable. यहाँ पे लिखे फॉर एग्जाम्पल लिखे, फॉर एग्जाम्पल लिखने के बाद नीचे हम लोग जो मैंने अभी आपको दिखाया ये वाला पैसेज, ये वाला पॉइंट, आप इसको वहाँ पे कोट कर सकते हैं। नंबर वन फॉर एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल होगी हमारी। ठीक है, अब वापस आ जाए, आप वहाँ पे फॉर एग्जाम्पल ना भी लिखें तो सेकंड पैराग्राफ को एक्सप्लेन करें। The body paragraph. The body paragraphs are where the main arguments of the essay are developed. यानी कि जो आपने थीसिस स्टेटमेंट में कह दिया, अब थीसिस स्टेटमेंट को आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं अपने बॉडी पैराग्राफ के थ्रू। आपके जो मेन आर्ग्यूमेंट्स हैं ऐसे कि वो डेवलप हो रहे हैं। और हर प-, जो बॉडी पैराग्राफ है उसका फोकस क्या है, वन मेन पॉइंट। ये नहीं हो कि आप एक के अंदर वेस्ट की बात करते करते ईस्ट की शुरू कर दें। अगर आप एक पैराग्राफ में वेस्ट की बात करें तो उसमें वेस्ट को ही डिस्कस करें, ईस्ट की बात करें तो उसमें ईस्ट को ही डिस्कस करें। मैंने एग्जाम्पल के तौर पे वेस्ट एंड ईस्ट का वर्ड बोला है। सिंपल बात है कि अगर एक पैराग्राफ के अंदर आप टेक्नोलॉजी को एक्सप्लेन करें तो उसके बेनिफिट्स बता रहे हो तो बेनिफिट्स ही बताओ, अगर डीमेरिट्स बता रहे हो तो वो अगले पैराग्राफ में डीमेरिट्स बताओ। ठीक है, मतलब डीमेरिट्स और मेरिट्स इकट्ठे एक ही पैराग्राफ में मत बताएं। तो इसलिए आपका जो एक पैराग्राफ है बॉडी का वो क्या करे, एक ही पॉइंट को डिस्कस करे, उसके बारे में ही एविडेंस दे, उसको ही सपोर्ट करे। और evidence can be in the form of facts, statistics, ठीक है, एग्जाम्पल्स और एक्सपर्ट ओपिनियंस। फिर कंक्लूजन क्या होता है, अब मैंने देखिए यहाँ पे वर्ड मोर ओवर और वाइल का यूज़ किया जो कि हमारे एडवर्ब्स हैं। जब भी हम लोग पैराग्राफ के फॉर्म में यूज़ करते हैं तो हम लोग एडवर्ब्स ऐड करके अपने पैराग्राफ को प्रोसीड करते हैं आगे। फिर कंक्लूजन, मैंने वर्ड इंपॉर्टेंट था मार्कर से लिख दिया, जहाँ पे ऐसे को हम लोग समराइज करते हैं और ये हमारे मेन पॉइंट्स जो हैं उसमें रीस्टेट किया जाता है इस, इस पॉइंट में आकर। It's it should also leave the reader with the lasting impression of the essay. Clear?
ये तो हो गया जी हमारा तीन मेन पार्ट्स। एडिशनल इन्फॉर्मेशन हम कह सकते हैं कि हम लोग डिपेंड करते हैं ऐसे की टाइप के ऊपर, उस ऐसे के ऊपर टाइप के ऊपर डिपेंड करते हुए हम लोग ये वाले एलिमेंट्स भी इंक्लूड कर सकते हैं, जो कि टाइटल है, हेडिंग्स है, आउटलाइन है और रेफरेंसेस है। ऐसे के ऊपर डिपेंड करता है हम कि ऐसे कौन सा डिस्कस कर रहे हैं। आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे है, रिसर्च बेस्ड एसेज है, ठीक है, या डिक्लेरेटिव ऐसे है, मतलब इट डिपेंड्स। अब टाइटल क्या है? टाइटल हमारा क्लियर और कंसाइज होना चाहिए, हमारे टॉपिक को रिफ्लेक्ट करे, हेडिंग जो है वो आइडेंटिफाई करे ऑथर को भी, डेट ऑफ ऐसे जब लिखा गया था, आउटलाइन जो है वो ऑर्गेनाइज करती है ऐसे के ऐसे को उसके स्ट्रक्चर को और उसको किस तरह लिखना चाहिए उसमें भी हमारे लिए हेल्प आउट होती है। Moreover reference should be included for any sources that are use in the essay. ठीक है, ये मोस्टली हम लोग पॉइंट का भी यूज़ करते हैं ये वाला, ये हम लोग जब भी रिसर्च बेस्ड एसेज, एकेडमिक एसेज लिख रहे थे तब हम लोग ये वाला पॉइंट्स यूज़ करते हैं उसके अंदर। ये एडिशन मैंने बताया था, लेकिन मेन पार्ट जो हमारे ऐसे के हैं वो तीन ही हैं, the introduction, the body, the conclusion. Clear? अब ये तो देख लिया आप लोगों ने कैसे लिखना है। अब मैं आपको दिखाती हूँ थोड़ा सा इसका स्ट्रक्चर। इंट्रोडक्शन हमने देख लिया था कैसे का होता है। इंट्रोडक्शन के बाद हमारा बॉडी पैराग्राफ हम लेके चल रहे हैं। हमारा पहला क्या टॉपिक सेंटेंस है, technology has revolutionised the communication. अब हम लोगों ने इसको सपोर्ट करना है, या हम लोगों ने सपोर्टिंग एविडेंस दे दिए, ठीक है। फिर हमारा बॉडी पैराग्राफ टू चल रहा है, technology has transform the work place. हम लोगों ने ये भी एक स्ट्रक्चर दिखा दिया, इसको सपोर्ट करें डिफरेंट पॉइंट्स के साथ, ठीक है। फिर उसके बाद थर्ड नेक्स्ट पैराग्राफ चल रहा है हमारा, technology has raised concerns about privacy and security. फिर इसको सपोर्ट करें हम लोग इन मटेरियल के साथ, क्लियर। फिर हमारा कंक्लूजन है, उसमें ने क्या किया, जो रीस्टेट किया हमने थीसिस स्टेटमेंट को, समराइज किया मेन पॉइंट ऑफ एसे को और प्रोवाइड किया हम लोगों ने final thoughts and reflection the topic. Clear. हम चाहें अगर पेपर को अटेम्प्ट कर रहे हैं तो इन पॉइंट्स को, जैसे कि मैंने बताया इंट्रोडक्शन को, तो इंट्रोडक्शन वाला स्केच हम लोग इंट्रोडक्शन के आगे दे सकते हैं। हमने बात की बॉडी पैराग्राफ की, तो बॉडी पैराग्राफ के तीनों सैम्पल्स हम लोग बॉडी पैराग्राफ के आगे दे सकते हैं। हमने कंक्लूजन की बात की तो फॉर एग्जांपल लिखते हैं हम कंक्लूजन वाला जो स्केच है हम कंक्लूजन के आगे लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे टॉपिक जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन आपको बेटर वे में अंडरस्टैंड करने के लिए मैं थोड़ा सा आपको फॉर्मेट दिखा दूँ कि हमारा ये ऐसे है, ये हमारा फर्स्ट ऐसे चल रहा है जहाँ पे हमारी अटेंशन ग्रैबिंग स्टेटमेंट है। फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर हम लोगों ने बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन भी दी है, थीसिस स्टेटमेंट भी मौजूद है, ठीक। सेकंड पैराग्राफ हमारा जो आता है बॉडी पैराग्राफ, उसमें हम लोगों ने क्या किया, टॉपिक सेंटेंस रखा कि टेक्नोलॉजी हैज़ रेवोल्यूशनाइज्ड कम्युनिकेशन, उसको सपोर्ट किया तीन पॉइंट्स के साथ कि rise of social media and messaging apps, development of video conferencing and tools, the expansion of the global communication network, जो मैंने पीछे आपको एग्जांपल दी थी। ये पॉइंट्स डिस्कस हो गए इसके अंदर। फिर नेक्स्ट हमारा था सेकेंड बॉडी पैराग्राफ, जिसमें हम लोगों ने टॉपिक सेंटेंस लिया है technology has transform the work place, उसको डिफरेंट पॉइंट्स के साथ हम लोगों ने सपोर्ट किया। फिर हमारा उससे नेक्स्ट पैराग्राफ था technology has raised concerns about privacy and security, supporting, supporting evidence दे रहे हम नीचे आगे अपने टॉपिक सेंटेंस देने के बाद। अब इसी के साथ साथ हमारा जब लास्ट पैराग्राफ चल रहा था वो कंक्लूजन का है, और कंक्लूजन में क्या किया, हमारा जो मेन थीसिस स्टेटमेंट है उसको रीस्टेट किया हम लोगों ने, समराइज किया main points of the essay को, और जो हमारे फाइनल थॉट्स और रिफ्लेक्शन टॉपिक को लेके हम लोगों ने उसको भी यहाँ पे स्टेट कर दिया। ये एसे मैंने यहाँ पे आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए लिखा है, क्लियर? आपको इसको पेपर में लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो हम लोगों ने आज सीखा है इस क्वेश्चन के अंदर कि तीन मेन पार्ट्स होते हैं, इंट्रोडक्शन, बॉडी, कंक्लूजन। इंट्रोडक्शन कैसे देख लिया, उसका स्केच हम लोगों ने यहाँ पे इंसर्ट कर देना है। बॉडी पैराग्राफ क्या है, उसका स्केच इंसर्ट कर देना है। कंक्लूजन क्या है, उसका स्केच इंसर्ट कर देना है। और इसके बाद हम लोगों ने एडिशनली ये भी बता देना है कि इन एडिशन वगैरह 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 जो ये है title, headings, outline, so on. और then हम लोगों ने हमारे एसे को कंक्लूड कर देना है, हमारे टॉपिक को कंक्लूड कर देना है। और टॉपिक को कंक्लूड कैसे करेंगे कि to cut off long discussion we may assert that an essay is consist of three parts, जिसमें हमारा आता है introduction, body and conclusion. Introduction is based on background information और thesis statement and attention grabber, and body paragraph, uh, contains topic sentences and supportive sentences, and conclusion serve as the closing point, which summarize the essay's main points and repeating the thesis statement. तो ये हो गया टॉपिक कंप्लीट। आई होप कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक भी करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दुआ में खास याद रखिएगा। Stay tuned, take care.